नमस्ते मैं आज आपको आवले का तेल बनाना सिखाऊंगी और आवले का बहुत कुछ बनता है जैसे कि मुरब्बा बनता है और कीस के इसको हम लोग सुखा के भी रख सकते कीस के रखना बहुत ज़रूरी क्योंकि पाउडर बनाने में हमको आसानी होती है अगर हम ऐसे उबा को टोड़ के उसको ठोड़ के सुखाते है तो वह पाओडर बनाने में बहुत पर्षानी होती है इसलिए कीस के रखना बहुत अच्छा होता है क्योंकि हम पाओडर भी बना सकते इसका और ऐसे खाना है तो ऐसेजिए खा सकते उनको रोकने के लिए उनको गिरने से भी बचाने के लिए यह तेल बनाएंगे हम तो सबसे पहले हमको पाच्छे आमले को किस लेना है और किसने के बाद गैस चालू करके एक छोटी सी कड़ाई लेकर चाहे आपके पास लोहे की हो तो बहुत अच्छी बात है मेरे पास नहीं है तो एक कड़ाई ले लिजिए और इसमें थोड़ी सी एक चम्मच पूरा एक चम्मच महंदी डाल दीजिए अपना दो हाथों में लगाते हूँ वाली और फिर दो चम्मच हमको बादाम का तेल डालना होगा बादाम का तेल बहुत ही अच्छा होता है बालों के लिए स्कीन के लिए और दिमाग के लिए और आमला भी बहुत ही अच्छा होता है बच्चों को प्रती दिन एक एक खिलाए जाए तो उनका मेमोरी पावर बढ़ जाता हैं मैं खुद अपने बच्चे वो खिलाती हूं और उनको पड़ा लिखा बहुत लंबे समय तक याद रह जाता हैं और अब इसके बाद हिला दीजिए और गैस को अन कर दीजिए दीमी आज पर रखना होगा नहीं तो जल जाएगा मेरे से थोड़ा सा जल गया जलने नहीं देना है इसको कोकनट ऑईल भी डालना होगा हमको बड़े-बड़े मीडियम आले दो चमबच ज्यादा छोटे नहीं और ज्यादा बड़े नहीं तो यह जम गया है तेल यह निकलने में बहुत परिशानी हो रह और आपको यह तेल लगाना कैसे हैं यह भी मैं आपको बताऊंगी नहने से पहले आपको तल नहना है तो आज साम को आप थोड़ी देर लगा सकते हैं या तो सुबह-सुबह उटके आप बालों में लगा दीजे और आट-नो बजे-दस बजे धो दीजे तो भी चल जाएग अब खिला दीजिए इसको पकने दीजिए क्योंकि यह आमले का पूरा जूस है इसमें निक्स हो जाए पुरा की पूरा उसका वो वीटामिन्स है वो पूरे की पूरे उसमें उतर जा और वो करीब 10 मिनिट मुझे लगा है इसको पकाने में और मैंने सिर्ट तीन-चार बार का है यह तीन-चार बार हम बालों में लगा सकते हैं इतना बनाई है आप चाहे तो बहुत सारा बनाकी भी रख सकते हूं पर मैंने नहीं रखा मेरको दिखाना था आपको इसलिए मैंने थोड़ा साई बनाया है आपको दिखाना है